लोग तो कैसे हैं आप लोग उम्मिद करता हूँ कि बहतर होंगे आपके अपने यूटूब चैनल जनकारी मोड में आपका स्वागत है खुशाम दीद है तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एप्लिकेशन राइटिंग के बारे में एप्लिकेशन कैसे लिखे हैं ठीक है क्योंकि एग्जाम में आपको लेटर एप्लिकेशन और नोटिस ये तीन चीज आएगा और वहां से आपको 15 नमबर आएगा 55 नमबर का एक होगा तो हमने लेटर राइटिंग और नोटिस के बारे में वीडियो बना दिया है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपका वीडियो जब खतम होगा तो आपके स्कीन पर सामने आ जाएगा तो आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं देखिए इसमें आपका सवाल है यूर राहूल अफ जिला स्कूल सारन आपको सीधा नहीं बोलता है कोई भी अप्लिकेशन लिखने के लिए कि एक अप्लिकेशन लिख दीजेजेगा आपको कोई एक नाम दे देता है कि आप वह हैं और फिर आपको उसे साब से लिखना होत तो ये कोई भी स्कूल हो सकता है जरूरी नहीं कि यही नाम हो आपको कोई दूसरा नाम भी दे सकता है ठीक है तो जो नाम दिया रहेगा उसे साब से आप लिखेंगे बस नाम चेंज कर देंगे बाकी यही रहेगा देखिए अंसर कैसे शुरू करेंगे तो यहाँ पे है आ आपने उनको बताया कि मैं आपके स्कूल का क्लास तेंथ का स्टूडेंट हूँ और इस स्कूल के क्रिकेट टीम का कैप्टेन भी हूँ आपने उनसे रिक्वेस्ट किया है कि एक मैच और इस स्कूल का नाम दिया हूँ और इस स्कूल के बीच में ठीक है आगे हैं कि दिस विल बी अग्रेट एक्स्प्रियंस एंड चैलेंज फूर आर इस्कूल स्टीम यह हमारे लिए बहुत एक चैलेंज होगा कि हम उनके साथ खेलेंगे ठीक है और अच्छा एक्स्प्रियंस भी होगा करणली अलाव अस टू अर्गनाइज दे मैच विद अकैंडमी किरपया करके महरबानी करके बराय महरबानी इस मैच को और्गनाइज करवाईए उस एकडमी के साथ और यहाँ पर आपने कर दिया थैंकिंग यू यूर्स टूली राहूल आप टूली और ठीक है फैथफुली जो भी लिख सकते हैं और आपने अपना नाम लिख दिया राहूल तो इस तरह से आप एप्लिकेशन लिख सकते हैं जो भी आपको दिया रहेगा सब्जेक्ट जो रहेगा उससाब से आप लिख सकते हैं बस सब्जेक्ट बदल देना है उसके बारे में बीच में लिख देना है तो दोस्तों वीडिय और लेटर ठीक है तो इसलिए अच्छा से इसको कर के जाईएगा यहां से आपको 15 नमबर आने वाले हैं ठीक है तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बै थैंक्स पर वाचिंग जैहेंद